स्रजनवा के नई कॉलोनी के रहने वाले अपजीति वारी से पिछले दिनों साइबर ठगों ने शेयर बाजार में पैसा लगाने और उसका मुनाफ़ा दिने के नाम पर 7,60,000 रुपए की ठगी की थी इसके बाद वे साइबर ठाने आये यहाँ पर अच्छा रेस्पॉंस मिला और यहाँ से उनका खाता ब्लॉक करवा दिया गया कम समय में ही उसे पकड़ कर तीन दिन पहले उनके सारे रुपए उनके खाते में वापस आ गये जनबत के साइबर ठाने के पुलिस को बुला कर खुद डियाईजी जेरविंद गौड ने होसला अवसाई करते हुए बदाई दी वहीं पीडित ने भी साइबर ठाने वजनबत पुलिस का भार वेक्त किया कि अधे इस समन्ध में चरम वाधदाता से बात करते हुए साइबर ठाने के साइव पेंदर कुमार ने बतारुक अधर रुपए बता हुए यह एक वेक्ट थी है विजी तीवारी सराजनवा गुलत को किराने वारेंगा एक सियर मार्केट में इन्वेस्ट करते थे तो अचानक एक दिनिन के पर स्पोन आया इसी ने अपने आर्प को बताया कि वो कंसर्टेंसी कंपणी का कारियर खर्मचारी है और इस कंपणी जो है स गृष्ट करने के सुझाव देती है जिसते उसने अभीजी तीवारी के विश्वास करके उसको कुछ पुछ अमांट पाईजे दिया तो इसके बदल्यार में उसने सिर्मचेजने के सुझाव दिये तो वुट थीक्षा प्रॉट हुआ था और जब अब जब अब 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 उसके वापस करने के साथ किस तरह से वह आप लोगों के पास पहुंचा और पैसे कितना पेमिन उसे वापस करा गया जिके उनों कम्पेंट अब लेकराई ते लगाउट इने तो उसके में पूरा आडिनिफाइ किया गया था जो गी कपरीं तो इस पैसे में जिस आते में न करा गया तो इसमें कोई गिरफ्तारी नहीं है जब इस तरह कितने कैसे देखने को मिल रहा है इस समय देखिए अपने आपने एक अलग से मॉड़स अप्रेंडिजर सेयर मार्केट में इंविस्ट करने के दालच वालच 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 है कि पहला मामला यह है जो बड़ी लगा है यह तो तो चुटे तो मामले आते रसे है